C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का सोलहवां सबक।
सबक सोलह। Ek Makda aur Makkhi. नज्म निगार इकबाल। सफ़ा नंबर एक सौ तेरह।
एक दिन किसी मक्खी से ये कहने लगा मकड़ा, इस राह से होता है गुजर रोज तुम्हारा, लेकिन मेरी कुटिया की ना जागी कभी किस्मत, भूले से कभी तुमने यहाँ पाँव न रखा। गैरों से न मिलिए तो कोई बात नहीं है, अपनों से मगर चाहिए यूँ खिंच के न रहना। आओ जो मेरे घर में तो इज्जत है ये मेरी, वो सामने सीढ़ी है जो मंजूर हो आना। मक्खी ने सुनी बात जो मकड़ी की तो बोली, हजरत किसी नादान को दीजिएगा ये धोखा। इस जाल में मक्खी कभी आने की नहीं है, जो आपकी सीढ़ी पे चढ़ा फिर नहीं उतरा। मकड़े ने कहा, वाह फरेबी मुझे समझे, तुमसा कोई नादान जमाने में ना होगा।
सफ़ा नंबर एक सौ चौदह।
मंजूर तुम्हारी मुझे खातिर थी वगरना कुछ फायदा अपना तो मेरा इसमें नहीं था। उड़ती हुई आई हो खुदा जाने कहाँ से, ठहरो जो मेरे घर में तो है इसमें बुरा क्या। इस घर में कई तुमको दिखाने की हैं चीजें, बाहर से नजर आती है छोटी सी ये कुटिया। लटके हुए दरवाजों पे बारीक हैं पर्दे, दीवारों को आईनों से है मैंने सजाया। मेहमानों के आराम को हाजिर हैं बिछौने, हर शख्स को सामा ये मयस्सर नहीं होता। मक्खी ने कहा, खैर ये सब ठीक है, लेकिन मैं आपके घर आऊं ये उम्मीद ना रखना। इन नर्म बिछौनों से खुदा मुझको बचाए, सो जाए कोई इन पे तो फिर उठ नहीं सकता। मकड़े ने कहा, दिल में सुनी बात जो उसकी, फांसूं इसे किस तरह ये कमबख्त है दाना।
सफ़ा नंबर 115।
सौ काम खुशामद से निकलते हैं जहां में, देखो जिसे दुनिया में खुशामद का है बंदा। ये सोच के मक्खी से कहा उसने बड़ी बी, अल्लाह ने बख्शा है बड़ा आपको रुतबा। होती है उसे आपकी सूरत से मोहब्बत, हो जिसने कभी एक नजर आपको देखा। आंखें हैं कि हीरे की चमकती हुई कनियां, सर आपका अल्लाह ने कलगी से सजाया। ये हुस्न, ये पोशाक, ये खूबी, ये सफाई, फिर उस पे कयामत है ये उड़ते हुए गाना। मक्खी ने सुनी जब ये खुशामद तो पसीजी, बोली कि नहीं आपसे मुझको कोई खटका। इनकार की आदत को समझती हूं बुरा मैं, सच ये है कि दिल तोड़ना अच्छा नहीं होता। ये बात कही और उड़ी अपनी जगह से, पास आई तो मकड़े ने उछल कर उसे पकड़ा। भूखा था कई रोज से, अब हाथ जो आई, आराम से घर बैठ के मक्खी को उड़ाया।
माने याद कीजिए। कुटिया,
झोपड़ी,
खिंच के रहना,
दूर दूर रहना, खफा रहना।
फरेबी,
मक्कार, दगाबाज, धोखा देने वाला।
खातिर,
लिहाज,
वगरना,
वरना,
मयस्सर,
हासिल होना, मुहैया होना।
दाना,
अक्लमंद, होशियार।
दर्जा,
ओहदा, मनसब।
कनिया,
कनी की जमा, कीमती पत्थर का टुकड़ा।
कलगी,
बाज परिंदों के सर पर ताज की तरह चंद पर सजे होते हैं, वो पर जिन्हें बादशाहों के ताज या टोपी पर सजावट के लिए लगाया जाता है।
पसीजना।
पिघलना, नर्म पड़ना।
सफ़ा नंबर 116। सोचिए और बताइए। सवाल एक,
मकड़ा मक्खी को अपने घर क्यों बुलाना चाहता था?
सवाल दो,
जो आपकी सीढ़ी पे चढ़ा फिर नहीं उतरा, से क्या मुराद है?
सवाल तीन,
मक्खी ने मकड़े को फरेबी क्यों कहा?
सवाल चार।
मकड़े ने अपने घर की क्या-क्या खूबियां बयान की हैं?
सवाल पाँच।
मक्खी मकड़े की बातों में किस तरह आ गई?
मिसरों को मुकम्मल कीजिए।
एक, इस राह से होता है खाली जगह।
दो, अपनों से मगर चाहिए यूँ खाली जगह।
तीन, उड़ती हुई आई हो खाली जगह।
चार, मकड़े ने कहा दिल में खाली जगह।
पाँच, मक्खी ने सुनी जब ये खाली जगह।
छः, आराम से घर बैठ के खाली जगह। सफ़ा नंबर 117। इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
इज्जत,
मंजूर,
नादान,
फ़ायदा,
आराम,
हाजिर,
मोहब्बत, इनकार।
खूबी। इमला दुरुस्त कीजिए।
काफ, सीन, मीम, ते, किस्मत।
अलिफ, जीम तशदीद ते, इज्जत।
मीम, नून, जीम, वाव, रे, मंजूर।
काफ दो चश्मी है, अलिफ ते रे, खातिर।
काफ, लाम, गाफ, छोटी ये, कलगी।
दो चश्मी है, सीन नून, हुस्न।
सीन, फे, अलीफ, छोटी ये, सफाई।
काफ ये अलिफ मीम ते, कयामत।
अलीफ, मद, दाल, ते, आदत।
अशार मुकम्मल कीजिए। एक, एक दिन किसी मक्खी से ये कहने लगा मकड़ा, खाली जगह।
दो, खाली जगह। हजरत किसी नादां को दीजिएगा ये धोखा।
तीन, ये हुस्न ये पोशाक ये खूबी ये सफाई, खाली जगह।
चार, मक्खी ने कहा खैर ये सब ठीक है लेकिन खाली जगह।
पाँच, भूखा था कई रोज से अब हाथ जो आई, खाली जगह। दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
गुजर,
मंजूर,
नादान,
फरेबी,
खातिर,
बारीक,
आराम,
खुशामद। मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
किस्मत जागना,
अच्छे दिन आना, दिन फिरना।
पांव रखना,
कदम रखना।
खींच के रहना,
दूर दूर रहना।
दिल तोड़ना।
ना उम्मीद करना, मायूस करना।
दिल पसीजना।
नर्म पड़ना। सफ़ा नंबर 118। गौर करने की बात।
अल्लामा इकबाल ने बड़ों के अलावा बच्चों के लिए भी नज़में लिखी हैं। बच्चों के लिए उनकी मशहूर नज़मों में एक पहाड़ और गिलहरी, एक गाय और बकरी, एक परिंदा और जुगनू वगैरह बहुत मशहूर हैं। इन नज़मों में जानदार और बेजान चीज़ों के दरमियान बातचीत या मकालमे के ज़रिए बुराइयों से बचने का सबक दिया गया है। ऐसी नज़में जिनमें किरदारों के ज़रिए गुफ्तगू की गई हो, मकालमाती नज़में कहलाती हैं। Ek Makda aur Makkhi भी ऐसी ही एक मकालमाती नज़्म है।
इस नज्म में एक भूखा मकड़ा मक्खी को खाना चाहता है, मगर मक्खी आसानी से उसके हाथ नहीं आ सकती, इसलिए मकड़ा चापलूसी के अंदाज में उसकी तारीफ व तौसीफ करता है, मगर मक्खी उसके चक्कर में नहीं आती। फिर मकड़ा खुशामद का हरबा इस्तेमाल करता है। खुशामद एक ऐसा हरबा है जिसके असर से बचना मुश्किल है, चुनांचे मकड़े का दाव चल जाता है। मक्खी खुशामद से पसीज कर जैसे ही उसके करीब आती है, मकड़ा लपक कर उसे पकड़ लेता है और हड़प कर जाता है।
इकबाल ने इस नज़्म में बड़ी खूबी से खुशामद पसंदी के अंजाम से आगाह किया है। खुशामद चापलूसी है जिसके ज़रिए झूठी तारीफ करके अपना काम निकालने की कोशिश की जाती है और यही काम मकड़े ने किया है। इस नज़्म में कई अल्फाज और जुमले ऐसे हैं जिनके दो मानी हैं, मसलन गुज़र होना जिसके मानी है गुज़र बसर करना, गुजारा करना या आना जाना। इस नज़्म में ये लफ्ज़ आने जाने के मानी में इस्तेमाल हुआ है। इसी तरह इस नज़्म का आखिरी शेर है, भूखा था कई रोज से अब हाथ जो आई, आराम से घर बैठ के मक्खी को उड़ाया। मक्खी उड़ाने के मानी है मक्खी भगाना, दूसरे मानी मक्खी खाना भी हैं। इस शेर में ये लफ्ज़ इसी मानी में इस्तेमाल हुआ है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का सोलहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक सत्रह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.